तो मैं खुद मिला हूँ बचपन में। उधर से कौन थे? इसमें दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। वही D N Jha, R S Sharma, Romila Thapar, Suraj Bhan वगैरह वगैरह। अब मज़े की बात कि उनकी तरफ़ से, यानी तथाकथित बाबरी मस्जिद के केस की तरफ़ से इतिहासकार थे, वो स्वयं नहीं आते थे, अपने रिप्रेजेंटेटिव भेजते थे। तो कोर्ट ने कहा कि ठीक है, आप पहले ये बताइए कि इस विषय पर आपकी जानकारी क्या है। आप ऐतिहासिक विशेषज्ञ के रूप में आए हैं तो आपका एंशिएंट इंडिया विषय है क्या? तो उन्होंने कहा जी एंशिएंट इंडिया विषय नहीं है। चलिए, तब उससे कहा गया कि भाई हिस्ट्री में दो विषय होते हैं ना, आर्कियोलॉजी और कल्चर, यानी साहित्य का अध्ययन करें या जो खुदाई का विषय है। तो उन्होंने बाकायदा लिखित में दिया कि आर्कियोलॉजी हमारा विषय नहीं है, यानी खुदाई संबंधी चीजों के बारे में हम नहीं बता सकते, क्योंकि जो कुछ निकल रहा था खुदाई से निकल रहा था। अब अगर आप वो नहीं है तो आप जो साहित्यिक प्रमाण है उस पर बात करेंगे। अब जितने भी शिलालेख निकल रहे थे या जो लिटरेरी एविडेंस अवेलेबल थे वो दो ही भाषाओं में अवेलेबल थे, संस्कृत और फारसी। तो उनसे पूछा गया कि आपने, तो उन्होंने बाकायदा लिख के दिया कि हमें फारसी तो नहीं आती, संस्कृत भी नहीं आती। अब आप सोचिए कि जब न लिखाई जानते थे, न खुदाई जानते थे, और दावा ये कि सारी खुदाई जानते थे, वो लोग पूरे मीडिया को कैप्चर किए हुए थे और राम जन्मभूमि एक ऐसा बोगस चीज है वगैरह वगैरह। और प्रसार माध्यमों के दौड़ की इंतहा तो सोचिए, जब खंभा निकला तो कहते हैं खंभा तो लाके रख दिया गया होगा लखनऊ के म्यूजियम से, और जब वहाँ दर्जनों खंभे निकल आए उसके बावजूद भी बेशर्मी के साथ इस पॉइंट पे अटके हुए थे। अरे इतने खंभे कौन लाके कहाँ से लाके रख सकता है, जबकि एक एक चीज की वीडियोग्राफी हुई है। यह सिर्फ इसलिए बताया, आज हमारे पास एक अवसर है कि प्रसार माध्यमों ने जो वातावरण बनाया है वो टेक्नोलॉजी से मात खा रहे हैं। आज जिसको भी आप कुछ भी कह लीजिए, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में, मैं नहीं कहता व्हाट्सएप पे हर चीज सही है, मगर आज हर आदमी के हाथ में वो चीज आ गई है कि अगर वो चाहे तो वो वेरीफाई तुरंत कर सकता है, और उसमें से 75% चीजें लॉजिक के द्वारा क्रॉस चेक करके वेरीफाई की जा सकती हैं। अब यहीं पर तो उनका सारा मामला फंस गया। और ये जो प्रभाव था वो सिर्फ प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर नहीं था। और आप देखिए उसमें कैसे वो अपने प्रभाव बना के रखते हैं। मैं एक उदाहरण बताना चाहता हूं, अभी दो साल पहले की बात है कि एक अमेरिकी पत्रकार आए, कर सकता है, और उसमें से 75% चीजें लॉजिक के द्वारा क्रॉस चेक करके वेरीफाई की जा सकती हैं। अब यहीं पर तो उनका सारा मामला फंस गया। और ये जो प्रभाव था वो सिर्फ प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर नहीं था। और आप देखिए उसमें कैसे वो अपने प्रभाव बना के रखते हैं। मैं एक उदाहरण बताना चाहता हूं, अभी दो साल पहले की बात है कि एक अमेरिकी पत्रकार आए, वहां के एस्टेब्लिशमेंट का नाम नहीं लूंगा, वो बाई चांस आए थे कि, किसी आरएसएस के बारे में बात करने, और वो टकरा गए हमसे, तो थोड़ा सा हमसे प्रभावित हो गए, तो उन्होंने कहा इफ you don't mind क्या आप हमारे साथ बैठ के थोड़ा सा बता सकते हैं? तो मैंने उनको संघ के बारे में बताया। मैंने कहा जी वनवासी क्षेत्रों में सबसे बड़ा काम करने वाला संगठन वनवासी कल्याण आश्रम संघ का है, सबसे ज़्यादा विद्यालय चलते हैं विद्या भारती किसी दुनिया में संस्थान के नहीं है, वो मैंने बताया। मैंने सेवा भारती के बारे में बताया, मैंने कहा सबसे बड़ा विद्यार्थियों का संगठन एबीवीपी है, फिर चाहे विश्व हिंदू परिषद सबसे बड़ा धार्मिक संगठन है, हमने कहा राजनीतिक रूप में आप भाजपा कहते हो, सब कुछ मैंने बहुत बताया, तो वो इंप्रेस्ड हुआ। अब देखिए क्या होता है, वहां से फोन भी आया मेरे पास क्रॉस चेक करने के लिए कि आपने ये बोला है, मैंने कहा हाँ जी बोला। जो मैंने बोला वो तो उसने लिखा, फिर इंटरप्रिटेशन क्या किया कि it seems that RSS has become a state within state in India. अब बताइए सारे सेवा कार्य को कैसे नकारात्मक रूप से उसने चित्रित कर दिया। यह है प्रसार माध्यमों पर कब्जा होने का प्रभाव। और वो सिर्फ कब्जा इतना ही नहीं था, अगर आप देखें, मैं उदाहरण देना चाहता हूं, उन्नीस सौ अट्ठानवे की एक घटना थी, आपको याद हो, डांग में, गुजरात में इतना हल्ला मचाया गया कि मिशनरी के स्कूलों पे हमला हो गया, जबकि वो घटना नवंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे की है, इसलिए मैं डेट के साथ बता रहा हूं। Not even a single died, not even a single hospitalized, and not even a single pucca structure damaged. कुछ टीन शेड डैमेज हुए थे, मगर इसके बावजूद इतना हो हल्ला हुआ कि क्रिश्चियन मिशनरीज पर अटैक, क्रिश्चियन मिशनरीज पर अटैक, कि पोप का बयान आ गया। मगर उसी नवंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे में मलेशिया में एक दर्जन चर्च आग लगा के जला दिए गए, पोप का बयान नहीं आया। और यहां मैं फिर कह रहा हूं, not even a single died, not even a single hospitalized, and not even a single pucca structure damage, फिर भी आ गया। यह था प्रसार माध्यमों का कमाल। एक छोटी सी बात बताता हूं, बहुत सी बातें कही अपने आप फिनिश हो जाती हैं। इन्होंने कहा आर्य बाहर से आए और हजार बारह सौ बीसी के आसपास आए। अब मजे की बात क्या था कि इनको पता ही नहीं था कि टेक्नोलॉजी कहां कहां पे मात दे देगी। जब लेट एटीज में और अर्ली नाइन्टीज में सैटेलाइट आ गए और सोनोग्राफिक पिक्चर दिखने लगी, तो वह सरस्वती नदी जिसका ऋग्वेद में सबसे प्रबलता के साथ वर्णन है, उसका ट्रैक दिख गया। अब जियोलॉजिकली यह प्रूव हो गया कि सरस्वती नदी लगभग साढ़े चार हजार से पांच हजार साल पहले सूख गई थी। इसका मतलब वो लगभग थ्री थाउजेंड बीसी में सूख गई थी, जो हमारी कालगणना से मैच खाता है। महाभारत का काल इक्यावन सौ वर्ष पूर्व है और उसमें सरस्वती नदी के क्षीण होने का जिक्र है। तो आप ये बताइए, अगर वो हजार या बारह सौ बीसी में आए तो जो नदी दो हजार साल पहले लुप्त हो गई थी, हरहराती हुई सरस्वती नदी का वर्णन कर रहे हैं वो। ये अपने आप में बात कॉन्ट्रडिक्ट हो गई। और टेक्नोलॉजी आगे कैसे मारती चली जा रही है, आप ये देखिए। जब राम जन्मभूमि का विषय शुरू हुआ तो उन्होंने कहा जी ये तो सादी जमीन पे बनी थी। अब उन्हें क्या पता था कुछ साल में सोनोग्राफिक पिक्चर की टेक्नोलॉजी आ जाएगी।
अब सोनोग्राफिक पिक्चर की टेक्नोलॉजी आ गई तो नीचे स्ट्रक्चर दिखने लगा। तो 2003 में जब अटल जी की सरकार थी तो हाई कोर्ट में रखा गया कि साहब सोनोग्राफिक पिक्चर में दिख रहा है, तो कहा गया, तब उन्होंने कहा हाँ दिख रहा है तो ईदगाह पे बनाया गया था। फिर उसके बाद जब खुदाई हुई, अब उसमें खंभे निकलने लगे, तो उन्होंने कहा नहीं नहीं ये तो जी जैन मंदिर था। फिर जब उसके अंदर विष्णु वाराहा सब कुछ निकलने लगा, तो इवन जब इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच में इसकी सुनवाई चल रही थी तो उन्होंने कहा कि भाई आपका स्टैंड क्या है, आपका स्टैंड लगातार क्यों बदल रहा है कि पहले प्लेन जमीन पे था, फिर स्ट्रक्चर दिखा तो ईदगाह था, जब उसमें कुछ भी ईद जैसा नहीं दिखा, मतलब मुस्लिम स्ट्रक्चर नहीं दिखा तो वो जैन मंदिर था, आप बार बार स्टैंड क्यों चेंज कर रहे हैं? और आप ये समझिए कि जिन इतिहासकारों को सबसे बड़ा इतिहास का विशेषज्ञ माना गया, देखिए यहां तो आपका सिस्टम पे कब्जा था, प्रसार माध्यमों पर जो चाहिए वो कहलवा लीजिए, पर जब आप कोर्ट में जाते हैं तो कोर्ट ने यह कहा दोनों पक्षों से कि आप अपने अपने पक्ष के इतिहासकार भी ला सकते हैं। तो राम जन्मभूमि के पक्ष से जो इतिहासकार लोग गए वो थे, उसमें देवेंद्र स्वरूप जी थे, बहुत से लोग पुराने जानते होंगे, डॉक्टर हर्ष नारायण थे, ग्रोवर साहब थे, एसपी गुप्ता थे। इसमें दो लोगों से तो मैं खुद।